दोस्तों, आज हम बताएंगे कि अगर आप रेलवे में लोको पायलट बनना चाहते हैं तो कैसे बन सकते हैं, क्या योग्यता चाहिए, क्या उम्र चाहिए, क्या प्रोसेस रहता है। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। और अगर आपका भी कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं लोको पायलट बनने के लिए क्या-क्या करना होगा। तो दोस्तों, बताते चलें कि लोको पायलट की डायरेक्ट वैकेंसी नहीं आती है, वैकेंसी आती है असिस्टेंट लोको पायलट की, जिसके लिए आपको हाई स्कूल पास किया होना चाहिए, प्लस डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए, जैसे बीटेक, पॉलिटेक्निक या आईटीआई। हम यहाँ बात करेंगे आईटीआई के लिए। आईटीआई में कौन कौन सी ट्रेड हो तो आप लोको पायलट बन सकते हैं, तो उसको भी देखते चलते हैं साथ में। दोस्तों, अगर आपके पास fitter, turner, electrician, electronics, mechanic instrument, mechanic diesel, mechanic motor, heat engine, machinist, vehicle, millwright maintenance mechanic, radio और टीवी मैकेनिक, रेफ्रिजरेशन और वातानुकूलन मैकेनिक, ट्रैक्टर मैकेनिक, वायरमैन, आर्मेचर और काइल वेंडर, इनमें से अगर कोई सी भी आपके पास अगर ट्रेड है तो आप लोको पायलट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपके उम्र 18 साल होना चाहिए। और इसकी प्रोसेस क्या रहती है सिलेक्शन के लिए, तो उसको भी देखते चलते हैं। इसमें दो एग्ज़ाम होते हैं, अगर सही से बात करें तो चार होते हैं। आपका पहला एग्ज़ाम होता है, उसमें आपसे GS, reasoning, math, current affair वगैरह पूछी जाती है। दूसरा एग्ज़ाम भी इसी पैटर्न पर रहता है। और तीसरा एग्ज़ाम आपका ट्रेड से संबंधित होता है, जो भी आपने अप्लाई करते समय ट्रेड भरी होगी उसी का एग्ज़ाम होता है। उसमें सिर्फ आपको क्वालिफाइंग मार्क्स लाना रहता है। इसके बाद अगर आपने ये सभी क्वालिफाई कर लिए तो आपको साइको का टेस्ट देना पड़ता है, वो भी एक तरह का एग्ज़ाम ही रहता है। साइको भी क्वालिफाई करने के बाद आपको डीबी के लिए बुलाया जाएगा, मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, उसी के साथ उसी दिन हो जाएगा आपका मेडिकल, या अगले दिन आपको डेट दे दी जाएगी जहां आपको मेडिकल क्वालिफाई करना होगा। मेडिकल में आपको सबसे ज़्यादा ध्यान अगर देना है तो वो है आपकी आँख की रोशनी। अगर आपकी आँख की रोशनी बेहतर है तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी? अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो, तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।